Hi friends, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. Friends, कहीं ना कहीं अगर आप लोग Option Trading करते होंगे तो एक सवाल तो आपके सामने जरूर आता होगा, how we can keep the proper stop loss in the option trading. Friends, ये सवाल जो है इसका परफेक्ट सॉल्यूशन मैं आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग होने वाला है बट बहुत नॉलेजेबल होगा। फ्रेंड्स, मेक श्योर कि वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। At the same time bell button को सिलेक्ट करते हुए ऑल भी जरूर सिलेक्ट कर लेना। सबसे पहले चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर। देखो, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि ऑप्शन के बेसिक को समझना। क्या होता है ना, ऑप्शन बेसिकली डेरिवेटिव होते हैं। डेरिवेटिव है मतलब ये डिपेंडेंट है कि किस तरीके से इसकी जो अंडरलाइन सिक्योरिटी है वो किस तरीके से मूवमेंट करती है। अब देखो क्या होता है, अगर बड़ी आसान भाषा में बात करें तो निफ्टी अगर 100 पॉइंट्स ऊपर चला जाता है तो कॉल की प्राइस जो है बढ़ने वाले हैं, पुट के प्राइसेस जो है वो कम होने वाले हैं। अगर निफ्टी 100 पॉइंट्स या 50 पॉइंट्स नीचे आता है तो पुट की प्राइसिंग बढ़ेगी और कॉल की कम होगी। तो बड़ा सिंपल सा लॉजिक है जो सबको पता है। अब ये जो कॉल और पुट के जो प्राइसिंग होती है वो सिर्फ ये मूवमेंट पे डिपेंड नहीं होती। अलॉन्ग विद दैट वहां पे हमेशा आप लोग देखते होंगे कि थीटा डीके जो है वो एक प्रोमिनेंट चीज होती है। अलॉन्ग विद दैट फिर हम लोग विक्स कहे या फिर आईवीज होती है वो भी कहीं ना कहीं हमारे ऑप्शन के प्राइसिंग को इम्पैक्ट करते हैं। Friends, let me clear one thing कि जब भी हम लोग डे ट्रेडिंग करते हैं तो हम लोग हमारा जो ट्रेड होता है वो एक दो घंटे के लिए, पर्टिकुलरली अगर हम लोग ऑप्शन बायर को कंसिडर करते हुए बात करते हैं तो हमारा एक दो घंटे के लिए ट्रेड रहता है। अगर आप दिन भर ट्रेड को होल्ड करता है कोई ऑप्शन सेलर तो उसके लिए तो अच्छा ही है, डीके होता है, but in term of option buyer तो वो जनरली क्विक ट्रेड लेके निकलना पसंद करता है क्योंकि दिन भर आप होल्ड कर भी नहीं सकते हो। तो एक पॉइंट तो बहुत जरूरी है कि अगर मैं कोई ट्रेड को एक या दो घंटे के लिए लेता हूं तो कोई हंड्रेड रुपीज का मान के चलो कि निफ्टी जहां के वहां है और जो हमारा हंड्रेड रुपीज का ऑप्शन है वो फिफ्टी रुपीज हो जाएगा automatically due to the decay. ऐसा तो जनरली नहीं होता है। हाँ, ऑब्वियसली कि वो एक्सपायरी का दिन ना हो, बाकी के दिन की बात कर रहा हूँ। तो बाकी जितने भी ये जो होते हैं डीके वगैरह वो इतना मैटर नहीं करते हैं अगर आपका निफ्टी या बैंक निफ्टी आपका जो भी इंडेक्स है या अंडरलाइन सिक्योरिटी अगर वो मूवमेंट करने लगे। तो मैं कहीं ना कहीं आपको प्रैक्टिकली शो करता हूँ कि मान के चलो कि बहुत लोग हैं कि जो फोर हंड्रेड रुपीज का ऑप्शन बाय कर लेते हैं और फिर उस पर एसएल कितना लगाना है तो पचास पॉइंट लगा देते हैं। सेवेंटी रुपीज का ऑप्शन निफ्टी का बाय कर लिया तो पचास पॉइंट पे Stop Loss है। तो बहुत गलत तरीका होता है। इसमें क्या होता है, आप अगर कोई ऑप्शन फोर हंड्रेड पे बाय कर लोगे, थ्री फिफ्टी पे लगा दोगे, वो थ्री फिफ्टी फाइव आ जाएगा तो आपको लगेगा थ्री फोर्टी कर दूं, थ्री थर्टी कर दूं। तो ये गलत जो प्रैक्टिसेस है ना, इस वजह से काफी रिटेलर बड़ा लॉस कर देते हैं। तो एक सही तरीका जो होता है उसके लिए आपको बहुत जरूरी ये समझना, जब भी हम लोग डे ट्रेडिंग में एंट्री करते हैं तो आपका एंट्री करने का जो रीजन है वो क्लियर होना चाहिए। मतलब you should able to create a logical entry. जैसे मैं आपको इस पर्टिकुलर दिन के बारे में डिस्कस करते हैं तो मुझे ये क्लियरली दिख रहा है, if I am going to select one rectangle, तो इस चार्ट को अगर मैं दो दिन को देखता हूं।
तो मुझे यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि मार्केट यहाँ से फॉल हुआ है और दूसरे दिन भी फॉल हुआ है। तो मैं इन सीधा इस सिंपल लेवल को अगर ड्रॉ कर लूँ तो मुझे क्लियर क्लियर हमको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस का एरिया दिख रहा है। If I am going to change the colour तो ये एक रेजिस्टेंस का एरिया है। एट द सेम टाइम अगर इसी जगह पे अगर हम लोग देखें तो यहाँ से मार्केट रिजेक्ट हुआ है, ड्रॉप हो गया था और यहाँ से मार्केट ने क्लोजिंग दिया है। अगर मैं इस लेवल को भी ड्रॉ कर लेता हूँ तो कहीं ना कहीं हम लोगों को यहाँ पे एक मार्केट का सपोर्ट है, जो अगर बैंक निफ्टी का चार्ट अगर आप देखें तो ऊपर है तो ये नीचे में सपोर्ट हो सकता है। एट द सेम टाइम कहीं ना कहीं इस पहले दिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल आ रही है, तो अगर मैं इस दिन के इस लो कैंडल को या फिर ये जो एरिया है इसको अगर कंसिडर करता हूँ तो यहाँ से लेवल बनेगी आपकी, तो हम लोग इस रेक्टेंगल को भी एक ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। चाहे तो हम लोग इसको कलर जो चेंज कर देते हैं, मतलब आइडेंटिफाई करने के लिए आसान हो जाएगा, राइट। तो मेरे पास कुछ नहीं है, एक सिंपल सपोर्ट और रेजिस्टेंस मैंने पिछले दो तीन दिन के निकाल के रखे हैं। नाउ जैसे ही बैंक निफ्टी ओपन हुआ तो आपको यहाँ पे क्लियरली दिखेगा कि ये लेवल्स आपके पास में है। तो जैसे ही बैंक निफ्टी ओपन हुआ तो ओपन होते हुए ऊपर गया, ऊपर रिजेक्शन लिया, रेजिस्टेंस एरिया है तो ऑब्वियसली जब तक ऊपर क्लोज नहीं करेगा ऊपर नहीं जाएगा, आप कोई एंट्री नहीं बनाओगे। बैंक निफ्टी यहाँ पे फॉल हुआ, एज एक्सपेक्टेड यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी, एरिया सपोर्ट का है तो फिर यहाँ पे कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी फिर नीचे आया और यहाँ पे एक हैमर कैंडल बना दिया, इन्वर्टेड हैमर। कहीं ना कहीं वो ऊपर गया नहीं, फिर से नीचे आ गया, मतलब मोस्ट प्रोबेबली वो नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करने वाला है। तो आपको इस कैंडल में जब ये लो ब्रेक होगा तब इस कैंडल में आपकी एंट्री बनेगी बेयरिश साइड। तो ये जो कैंडल आप देख सकते हो 1045, अभी ये जो चार्ट है ये 15 मिनट पे, आप जो भी टाइम फ्रेम यूज कर रहे हो उस टाइम फ्रेम पे ही आप सही Stop Loss लगा सकते हो। अगर ये 15 मिनट पे मैं देख रहा हूँ कि 1045 की रनिंग कैंडल पे हम लोग यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो बहुत लोग 15 मिनट का चार्ट यूज नहीं करते, 5 मिनट का करते हैं, तो we are going to convert the chart on the 5 minutes. अब यहाँ पे भी आपको क्लियरली ये शो हो जाएगा, दिख जाएगा कि आपका ये इंपॉर्टेंट लेवल जो है यहाँ पे मार्केट आया, सपोर्ट लिया और फिर इस कैंडल को ब्रेक डाउन कर गया। अब मैं इस रेक्टेंगल को एक थोड़ी देर के लिए मैं इसको आ, निकाल देता हूँ और सिंपल इस लेवल को ड्रॉ करता हूँ। तो कहीं ना कहीं जब ये लो ब्रेक हो जाएगा तब हमारी यहाँ पे एंट्री होगी। मतलब आप देख सकते हो 5 मिनट पे हमारी एंट्री 1045 के आसपास रहने वाली है, राइट। अब यहाँ पे इस 1045 के आसपास अगर हमारी एंट्री होती है तो आप मुझे बताओ कि आपका Stop Loss क्यों होगा। तो आपका सबसे पहले लॉजिक क्लियर है। कौन सा लॉजिक क्लियर है कि बैंक निफ्टी ऊपर मतलब ओपन हुआ, ऊपर गया, रिजेक्शन लिया, सपोर्ट लिया, फिर ये सस्टेन नहीं कर पाया। अब यहाँ पे आपको दिख रहा है कि मार्केट यहाँ से फिर यहाँ पे और फिर यहाँ पे एक कहीं ना कहीं लोअर हाई बना रहा है। तो मार्केट में आपको ऊपर से एक ट्रेंड लाइन बनेगी जो शो कर रही है कि हर बार मार्केट का जो मूव है वो इतना ऊपर नहीं जा रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली वो नीचे की तरफ ब्रेकडाउन कर सकता है। तो that is the concept of price action. तो अब आपकी एंट्री यहाँ पे डिसाइड होगी कि आपकी एंट्री यहाँ पे रहेगी। अब आपका Stop Loss क्या होना चाहिए? जनरली आप सभी यहाँ पे सुनते होगे, हर किताब में पढ़ते होगे, जो पिछला स्विंग हाई है वो रखना चाहिए। तो कहीं ना कहीं आप लोग पहले डिसाइड कर सकते हो कि आइदर मेरा जो Stop Loss है इस हाई के ऊपर रहेगा, पहला पॉइंट, या फिर मेरा जो Stop Loss है इस हाई के ऊपर रहेगा, ठीक है। तो ये आप कहीं ना कहीं आपको डिसाइड करना पड़ेगा एज पर योर एंट्री। अब देखो कि जैसे हम लोग यहाँ एंट्री कर रहे हैं तो हमारा जो Stop Loss है, ये जो कैंडल है ये उसके पहले वाली, इसके ऊपर जहां पे हमारा ये ट्रिगर हुआ एंट्री, उसके पहले वाली कैंडल या फिर ये, ये हमारा Stop Loss रह सकता है, राइट। तो हम लोग यहाँ पे इसको कलर चाहिए तो जो चाहिए आप चेंज कर सकते हो। So now this is the stop loss and this is my entry. तो सिंपल सिंपल हमने क्या किया है, you just have to identify कि यहाँ पे 1045 पे हमारी एंट्री रहेगी और ये जो बैंक निफ्टी का चार्ट हम लोगों को दिख रहा है इस जगह पे हमारा Stop Loss रहेगा। And it is very clear कि अगर बैंक निफ्टी नीचे नहीं जाता है और ऊपर आता है तो यहाँ पे आएगा तो हमारा Stop Loss हिट हो जाना चाहिए। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जब आप एंट्री करोगे तो ऑलमोस्ट 41183, 41,183 के आसपास आपकी एंट्री रहेगी। तो और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब भी आप option buying करते हो तो बहुत लोग होते हैं कि जो ओटीएम में ऑप्शन बाय करते हैं। देखो क्या होता है ना, आप जो एटीएम ऑप्शंस है इनका जो डेल्टा होता है 0.5 डेल्टा होता है। मतलब अगर 100 पॉइंट बैंक निफ्टी मूव करेगा तो आपका ऑप्शन लगभग मतलब अप्रोक्सीमेटली 50 पॉइंट के मूवमेंट करना चाहिए। वो ऊपर नीचे होते रहता है, बिकॉज मैंने पहले भी आपको बताया बहुत सारे फैक्टर वहां पे फैक्टरिंग होते रहते हैं। तो हम लोग एक आ, मतलब अप्रोक्सीमेशन पे चलते हैं कि 100 पॉइंट मूवमेंट होगी तो हमारा बैंक निफ्टी का ऑप्शन 40-50 पॉइंट से मूवमेंट कर देगा। लेकिन अगर आप ओटीएम ऑप्शन बाय कर लोगे तो आपका जो डेल्टा होता है वो कम होगा, at the same time DK high रहेगा, उस वजह से वहां पे इतनी मूवमेंट आपके ऑप्शन में नहीं मिलती है। तो ये बहुत रॉन्ग, बड़ी रॉन्ग प्रैक्टिस है कि आप ओटीएम के ऑप्शन बाय करो। सिंपली अगर आप यहाँ पे 41183 पे एंट्री बनाते हो तो आपको मेरे साइड एंट्री बनाना है तो 41200 का पुट बाय कर सकते हो। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली 41,200 का पुट ऑप्शन का चार्ट देखेंगे। बहुत लोग गलती क्या कर देते हैं, वो निकालते हैं जो भी ऑप्शन उनको सिलेक्ट करना है 41,200 और जाके मार्केट ऑर्डर या फिर जो भी लिमिट ऑर्डर में बाय कर लेते हैं, उसका चार्ट बिल्कुल नहीं देखते। It is again very important, जब आपकी एंट्री यहाँ आइडेंटिफाई होती है तो आपको ऑप्शन का चार्ट भी देखना चाहिए। जैसे आप देख सकते हो कि 41,200 का यहाँ पे ऑप्शन का चार्ट है। जैसे 5 मिनट पे हम लोगों ने कहीं ना कहीं देखा कि 1045 की रनिंग कैंडल में आपकी एंट्री बन रही थी, तो इन द सेम वे हम लोग यहाँ पे 1045, ये देखो 28 नवंबर से चार्ट स्टार्ट हुआ है, तो 1045 की ये लेवल रहेगी।
ये, ये वाली कैंडल 1045 का, हम थोड़ा सा चार्ट को बड़ा कर लेते हैं, मतलब आपको क्लियरली दिख जाएगा। ये 1045 का कैंडल है। तो अगर आप देखोगे 1045 के रनिंग कैंडल में, मतलब यहाँ सेंटर पे, अब देखो आपको एक चीज यहाँ पे क्लियर होगी कि ये जो कैंडल है कहीं ना कहीं पिछले एक दो दिन से जो इंपॉर्टेंट एरिया है, अब यहाँ पे हम लोग एक लेवल को ड्रॉ करते हैं इस जगह पे, आपको क्लियरली शो हो रहा है कि बैंक निफ्टी का ये चार्ट में यहाँ पे सपोर्ट बन के ऊपर गया, फिर ये रेजिस्टेंस बना, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है। तो कहीं ना कहीं 432 की लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहे तो और एक लेवल यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो कि ये मेरी एंट्री प्राइस रहेगी, राइट। तो जैसे ही आपका ऑप्शन इस जगह पे आएगा, अगर आप सेंटर में लेते हो तो आपकी एंट्री इस जगह पे रहेगी, लेकिन एग्जैक्टली वहां पे एंट्री मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इस पॉइंट को हमेशा प्रैक्टिकली याद रखना चाहिए हम लोगों ने कि आपको दो चार पॉइंट इधर उधर तो होने वाले हैं, एटलीस्ट बैंक निफ्टी में बात करते हैं। तो आपकी लगभग एंट्री जो होगी वो 432, 435 के आसपास होने वाली है। अब आपका जो बैंक निफ्टी का चार्ट है 5 मिनट पे ये 1045 की कैंडल है, तो आपका जो Stop Loss है 1040 के कैंडल के हाई के ऊपर या फिर 1035 कैंडल के हाई के ऊपर होना चाहिए। मतलब बैंक निफ्टी अगर यहाँ आएगा तो हमारा Stop Loss जाना चाहिए। तो सीधा सीधा ये जो आपकी एंट्री कैंडल है उसके पहले की कैंडल या उसके पहले की दो कैंडल के हाई के ऊपर आपका Stop Loss होना चाहिए। तो सेम जाके आप सीधा ऑप्शन चार्ट में देखो कि आपकी ये एंट्री है, तो इसके पहले की कैंडल ये वाली और उसके पहले की कैंडल 1035 की ये। तो आप सीधा सीधा जाके अगर आपको जो भी Stop Loss लगाना है वो जैसे उस कैंडल पे हाई पे था option buying में, तो आपका यहाँ पे एंट्री हुआ, तो इस कैंडल के आपके लो के आसपास आपका ये Stop Loss होना चाहिए। तो इट इज वेरी क्लियर कि अगर आप यहाँ पे 432 के आसपास अगर यहाँ पे या सेंटर पे भी कोई एंट्री कर लेता है 430 की या 427 के आसपास यहाँ पे अगर आपकी एंट्री होती है, तो आपका जो प्रायोरिटी पे Stop Loss होना चाहिए वो 378 या मैक्स 370 रहना चाहिए। देखो आप चार्ट पे भी जाके देखोगे ना, इट इज वेरी क्लियर कि एक इंपॉर्टेंट लेवल ही बन के आ रही है जैसे बैंक निफ्टी में आ रही है। तो आपको ये क्लियर हो गया कि अगर मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है, बैंक निफ्टी ऊपर से नीचे आता है, तो this is your ultimately point कि जहां पे आप लोगों को निकलना है and that is the ultimate place of the stop loss. Option buying जैसे एक्सपायरी नजदीक आ रही है तो आप थोड़ा सा एटीएम छोड़ के 100 पॉइंट इन द मनी भी काम कर सकते हो, या फिर एक्सपायरी के दिन नेक्स्ट एक्सपायरी के ऑप्शन ट्रेड कर सकते हो। जिससे क्या होगा कि क्या होता है ना, एक्सपायरी पे ये बैंक निफ्टी मूवमेंट थोड़ा सा धीरे धीरे करेगा तो ऑप्शन, ऑप्शन के प्राइसिंग आपको यहाँ रह जाएगी, तो आपका Stop Loss नहीं हिट होना चाहिए, उस वजह से वो डीके आपके ऊपर एग्रेसिवली नहीं आना चाहिए। तो आप नेक्स्ट वीक के ऑप्शन ट्रेड कर लो एक दिन के लिए, या फिर आप 100-200 पॉइंट इन द मनी काम कर लो, राइट। या फिर और एक ऑप्शन है जो हेजिंग से रिलेटेड है, आप वहां पे सीधा सीधा हेजिंग कर सकते हो। Hedging is one of the tool कि जिससे क्या होगा ना, कि अगर आपको यहाँ पे 40 अ, मतलब जो भी आपका ऑप्शन है 41,200 का पुट ऑप्शन अगर आप यहाँ पे बाय कर रहे हो, ठीक है, 41,200 का ऑप्शन बाय कर रहे हो, तो सीधा सीधा इसके नीचे लोअर प्राइस वाला, मतलब इसका ऑप्शन कौन सा होगा, 41,100 या 41,000 का पुट ऑप्शन आप सेल कर सकते हो, right. So that is called as hedging. तो इसको सेल कर सकते हो। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक्सप्लेन करूंगा। अगर आप इस वीडियो पे लाइक करते हो, उसको शेयर करते हो, तो मैं वो वीडियो भी आप लोगों के लिए बना दूंगा, राइट। थोड़ा सा वो डिटेल में रहेगा, लेकिन मैं आपको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन वो सारी चीजों का देने वाला हूँ। तो ये क्लियर हो गया कि आपका ये प्रॉपर Stop Loss है। अगर एक्सपायरी नजदीक है, ऐसा लग रहा है आपको कि एक्सपायरी थोड़ी पास में और डीके ज्यादा हो सकता है, तो आप इससे ज्यादा क्या कर सकते हो, आप चार्ट को जाके देखना कि 363 या 364 इससे ज्यादा नीचे अगर मार्केट आता है तो नहीं रुकना चाहिए। अब यहाँ पे आप देख लो कि कितना Stop Loss बन रहा है कि 370 टू 427, 50 पॉइंट का Stop Loss. ऐसे ही जाके बहुत लोग क्या करते हैं, 427 पे 430 पे एंट्री करते हैं और 400 पे एसएल लगा देते हैं। तो अभी इस बार तो क्या हुआ ना, बैंक निफ्टी इतना नीचे नहीं आया, लेकिन बहुत बार क्या होता है ना, ये डिप ऐसे आ जाता है, 400 को टच करता है, 399 चला जाता है और फिर ये ऑप्शंस मूवमेंट कर देते हैं। सिमिलरली ये तो हो गया आपको किस तरीके से Stop Loss लगाना है। अब आपका target क्या होना चाहिए, देखो जैसे ही यहाँ पे ऑप्शंस आया, पहली बात तो देखो और एक तरीका है कि ये ब्रेकडाउन होने दो, जब ये नीचे ऊपर आएगा तो यहाँ पे एक शूटिंग स्टार बना हुआ है, एग्जैक्टली इस लेवल पे आपकी एंट्री बनेगी और ये आपका target. यहाँ पे अगर आपको एंट्री करनी है तो आपका टाइम फ्रेम देखो 11:10 की कैंडल है, राइट। तो इसके लो के आसपास आपकी एंट्री होगी। लेट मी क्लियर, आपको समझ में आ जाएगा बहुत अच्छे से। आपकी एंट्री इस 11:10 के कैंडल के क्लोजिंग के आसपास रहेगी। अब आपका जो Stop Loss है ना, आप यहाँ पे रख सकते हो, ठीक है, बट बहुत जरूरी है आपको प्रॉपर सपोर्ट और रेजिस्टेंस को देखना। तो इस हाई के ऊपर आपकी थोड़ी सी एंट्री रहेगी, ये दो तीन कैंडल जो दिख रहे हैं ना, तो 11:10 के कैंडल को हम लोग आइडेंटिफाई करने की कोशिश। 11:10 के कैंडल आप देखना ये रहेगी एग्जैक्टली वहां पे जैसे शूटिंग स्टार बना है तो यहाँ पे भी आपको एग्जैक्टली ड्रैगन फ्लाई डोजी मिल जाएगी, मतलब आपकी एंट्री होगी 434, राइट। अगर 434 पे आपकी एंट्री है तो आपका जो Stop Loss है वो इस कैंडल का लो, चाहे तो पहले कैंडल का लो, मतलब आप यहाँ पे Stop Loss लगा सकते हो। देखो आप जो रिटेस्ट पे एंट्री करते हैं ना, उनका एसएल कितना आ रहा है, 411 पे आपका एसएल आएगा, 434 पे आपकी एंट्री हो गई और जैसे ही आपकी एंट्री हो जाएगी तो आपका देखो कंटिन्यू बैंक निफ्टी ऊपर गया और आपको target मिल गया। target किस तरीके से डिसाइड करते हो, मान के चलो कि आपने यहाँ पे एक लेवल को मार्क किया, ये लेवल मेरा target है। जैसे बैंक निफ्टी यहाँ पे आ गया, आप देख सकते हो कौन सी 1140 की कैंडल है। तो आप सीधा सीधा जाके 1140 के कैंडल को देखो कौन सा है 1140, तो एग्जैक्ट 1140 के समय जब वो वहाँ पे टच हो जाएगा तो आपका जो ऑप्शन है वो 533 के आसपास रहेगा, राइट। तो 533, तो ये जो एरिया है जैसे ही यहाँ पे क्लोज होगा और नेक्स्ट ऑप्शन ये ऊपर जाने लगेगा तो आप यहाँ पे आपका Stop Loss लगा सकते हो इस जोन पे 533 और 540। तो ये ऊपर चला जाता है कंटिन्यू तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, या फिर ये कैंडल क्लोज हो जाएगी। मतलब देखो तरीके बहुत सारे हैं, क्योंकि अगर वो और नीचे फर्दर फॉल होगा तो आपको लगेगा वो ट्रेल करना है, तो मार्केट को वहाँ जाने दो, नेक्स्ट कैंडल बनने दो, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या करना है, जैसे ही ये कैंडल बन जाएगी तो आपको 488 पे Stop Loss लगाना है। फिर जैसे ये कैंडल बन जाएगी तो you have to decide कि अब मुझे इस जगह पे ऐसा लगाना है। अगर ये ऐसा इसके ऊपर कंटिन्यू मूव करता है तो आप सीधा-सीधा आपका एसएल ट्रेल करते हुए चल सकते हो, या फिर जैसे आपका लेवल मिल जाएगा आप यहाँ पे बुक कर लो, या फिर आपका Stop Loss यहाँ पे आके ट्रेल करते हुए चले जाओ कंटिन्यू। अगर ये फर्दर मूवमेंट करता है वन साइडेड तो आपको वो बहुत अच्छा प्रॉफिट वहाँ मिलता रहेगा। So this is one of the method to keep the stop loss properly. Same जैसा बाइंग में हम लोग करते हैं वैसे आप सेलिंग में भी Stop Loss लगा सकते हो। सिंपल एक ही चीज रहेगी, जैसे यहाँ पे 41,200 में हम लोग पुट में एंट्री कर रहे हैं इस जगह पे 1045 पे, तो आप जाके दूर का एक कॉल ऑप्शन भेज दो, जैसे 41,500 हो गया, तो चाहे तो मैं आपको उसको भी दिखा देता हूँ। अब देखो यहाँ पे 41,500 का कॉल है, तो यहाँ पे हम लोग 1045 की कैंडल देखते हैं। सिंपली 1045 की कैंडल आपकी इस जगह पे रहेगी। देखो तो आपका एंट्री मान के चलो यहाँ पे है, तो आपका जो Stop Loss होगा तो इस जगह पे रहेगा। सिंपल है, 295 के आसपास आप एंट्री कर रहे हो इस कैंडल के या फिर इस कैंडल के आसपास, यानी 329 टू 332 के आसपास आपका Stop Loss है। एंड अगर ये मार्केट इस तरीके से अगर यहाँ ऊपर चला जाता है तो this is your stop loss. अगर ये कंटिन्यू नीचे आता है तो आप सीधा सीधा ट्रेल करते हुए जाओ। तो ट्रेल कैसे कर सकते हो, ये भी थोड़ा सा वीडियो लंबा बनेगा बट दैट्स फाइन। आप यहाँ पे ट्रेड करते हुए ऊपर आता है फिर नीचे चला जाता है, तो आपको ये कंटिन्यू नीचे रैली दे गया। तो नीचे जब रैली दे रहा है तो आपको कहीं ना कहीं जब ये नीचे आके यहाँ पे एक स्विंग हाई बना के नीचे आया तो आपका इसके ऊपर Stop Loss हो जाना चाहिए। अब देखो ऊपर आया, फिर यहाँ से ये नीचे ड्रॉप हुआ, फिर नीचे, तो you can trail your stop loss. पहला Stop Loss जैसे यहाँ पे होना चाहिए, फिर ये नीचे आया तो आपका Stop Loss यहाँ पे होना चाहिए, फिर नीचे आया तो फिर यहाँ पे अगर ये Stop Loss चला जाता तो that's fine, you can get. अब ये आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि ऑप्शन सेलिंग में कभी भी ऐसी दिक्कत नहीं हुई। आपने अगर एक बार यहाँ पे सेल किया है तो ये ऑप्शन कंटिन्यू नीचे गिरता ही गया। इसमें इतना मतलब।
दम नहीं है कि ऊपर चला है। जनरली option buying में अगर आप यहाँ पे एंट्री कर लेते हो तो आपके target के आपको पार्शियल बुकिंग करनी चाहिए। सेलिंग में थोड़ा सा आपको कंफर्ट मिलता है, आप सोच सकते हो इस जोन पे कि मुझे कहाँ पे बुक करना है, वो सारी चीजें। तो फ्रेंड्स ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया होगा तो हिट द लाइक बटन. मैंने हर कोई चीज आपको बताने की कोशिश की और बहुत सारी चीजें इंट्राडे ट्रेडिंग के रिलेटेड मैं आप लोगों को सिखाऊंगा और हम लोग लाइव मार्केट में भी मैं आप लोगों को बहुत सारी चीजें Telegram पे सिखाता हूँ कि किस तरीके से ओपन इंटरेस्ट हो रहा है, ये सब कुछ क्या चल रहा है, मेरे ट्रेड कौन से होते हैं, मैं किस तरीके से ट्रेड करता हूँ। सो फ्रेंड्स सिंपली आप Telegram channel ज्वाइन कर सकते हो, उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आप लोगों को मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।